उसकी लिए निए गज़ित्व बलागें चाहिए निए तो या जिस्कूच आप अध्याद में आपके अध्याद में स्टार्ट हो गए हैं और हम पेनी यहीं सोचते हैं कि आपके सीज का सूर बनाया जाए तो उसी पावलम को सॉल्व करने के लिए आज मैं आपके साथ शेयर कर रहे हैं एक बहुत ही healthy soup जो अपने आपने एक wholesome meal भी है जिदि आप डाइट पर है या ओफिस से आने के बाद कुछ लाइट चाहते हैं तो यह एक दम perfect है तो चलिए start करते हैं सबसे पहले हम एक पैन में डालेंगे थुदा सा बटर उसमें हम एड़ करेंगे बहुत बारी कटी हुई प्यास बारी कटी हुई गाजर थोड़े से बारी कटे हुए अजवाइन के पत्ते अब इन सभी को हम थोड़ा सा कुक कर लेंगे प्यास और गाजर को कुक होते हुए 2-3 मिनट हो गए हैं अब हम इसमें एड़ करेंगे बारी कटा हुआ गार्लिक टमाटर यह दो मीडियम साइज के टमाटर को मैंने बारी काट लिया था और साथ ही हम इसमें एड़ करेंगे वन थर्ड कप राजमा यह बॉल्ड उले हुए राजमा है मिक्स कर लेंगे सॉल्ट एड़ करेंगे अपने टेस के हिसाब से और इसमें आधा लीटर की करीब पनी डाल देंगे मिक्स कर लेंगे और कवर करके इसको पाच मेंट की करीब पका लेंगे जिससे की जो हमारी सबजियां है वो थोड़ी सी सॉफ्ट होगी झाल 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 प्रेश पजवाइन की लीव से बानिश करेंगे और गर्मा गरम सर्फ करेंगे और इंजॉय करेंगे अपनी विंटर्स को और यदि आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए अपने फैमिली और फ्रेंट्स के साथ थैंक यू पॉर वाचिंग दा वीडियो चुल झालाएब करेंगे और शॉर्ण सर्फ करेंगे तो प्लीज मेरी ये सु़र्स के साथ आपको करेंगे रेसिपी अपना करेंगे दो भीडियो